सो गाइस, JavaScript वाली सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज जो है वो हम लोग अपना चैप्टर 16 देखने वाले हैं। प्रीवियस वीडियो के अंदर हम लोगों ने देखा था एरेज। आज जो है वो हम लोग एरेज के ही कुछ मेथड्स पढ़ने वाले हैं। जैसे कि हम लोगों ने पिछली वीडियो के अंदर देखा था एरेज जो हैं वो JavaScript के अंदर किस तरह से काम करते हैं। तो आज जो है वो हम लोग इसके कुछ मेथड्स को देखेंगे। तो चैप्टर नंबर 16 के अंदर अगर हम लोग आते हैं तो यहाँ पर आप लोग देखो एडिंग एंड रिमूविंग एलिमेंट्स, ठीक है, कि हम लोग कैसे एक array के अंदर इन फ्यूचर वैल्यू को ऐड कर सकते हैं और कैसे जो है वो रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखो ये लिखा हुआ है कि इस चैप्टर के अंदर हम लोग क्या देखने वाले हैं कि कैसे हम लोग array के एलिमेंट को रिमूव कर सकते हैं और कैसे array के अंदर एलिमेंट को ऐड कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पर उन्होंने एक वेरिएबल ले लिया पेट्स नाम से और जिसकी वैल्यू है बाय डिफ़ॉल्ट एक एम्प्टी array, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको आके समझाता हूँ। यहाँ पर मैं लिखता हूँ एक variable, for example let A R R is equal to एक एम्प्टी array, ठीक है। मैं अगर अभी कंसोल कराऊँ इस array को तो मुझे कंसोल में मिलेगा एक एम्प्टी array, ठीक है। मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर index dot H T M L के अंदर आकर मैं ओपन विद लाइव सर्वर करता हूँ। तो यहाँ पर आप लोग देखना कि मुझे अभी कंसोल के अंदर मिलेगा एक एम्प्टी array. तो यहाँ पर मैं इंस्पेक्ट करता हूँ और कंसोल में आ जाता हूँ। यहाँ पर आप लोग देखो, मैं रिफ्रेश करता हूँ, ये देखो ये एक एम्प्टी array देखने को मिल रहा है लाइन नंबर 2 से, ठीक है। तो यहाँ पर अब क्या है, यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि मैं अब जो है इसमें वैल्यू को ऐड करूँ। तो मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर मेरे पास एक मेथड आता है, लेकिन उससे भी पहले दो तरीके array के अंदर वैल्यू को इंसर्ट करने के। यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ, मैं लिख सकता हूँ, यहाँ पर आप लोग देखो जैसे इन्होंने लिखा हुआ है यहाँ पर ए आर आर ज़ीरो, जैसे इन्होंने पेट्स से वेरिएबल का नाम, तो इन्होंने पेट्स लिया हुआ है, pets zero index is equal to dog, ठीक है। तो यहाँ पर इसका मतलब क्या हुआ कि ज़ीरो इंडेक्स के ऊपर क्या कर दो, ये वाली वैल्यू को सेट कर दो, ठीक है, डॉग को, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखना, अगर यही कंसोल लॉग अब मैं नीचे करता हूँ तो मेरे पास array के अंदर एक वैल्यू आएगी जो है डॉग, ठीक है। अब मेरे पास मुझे चा-, मैं चाहता हूँ कि मैं इसके अंदर एक नंबर भी इंसर्ट करूँ, तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा A R R one is equal to, for example मैं लिख लेता हूँ 4, ठीक है। अब देखना मेरे पास दो इंडेक्स आएंगे, पहले में होगा डॉग, दूसरे में होगा 4, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखना, मैं यहाँ पर आता हूँ तो देखो दो का array मुझे मिल रहा है जिसके अंदर पहले इंडेक्स के ऊपर एक स्ट्रिंग है जिसके अंदर डॉग लिखा हुआ है, दूसरे इंडेक्स के ऊपर एक नंबर है जिसके अंदर जो है वो 4 लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर एक ये तरीका है कि हम लोग array के अंदर वैल्यू को जो है वो ऐड कर सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पर बोल रहा है in the example above I I define the first three elements of array in order but you can legally leave gaps in array if you choose not that you normally would. For example, suppose you start with the same empty array and quote these lines, ठीक है। तो वो बोल रहा है जैसे यहाँ पर आप लोगों ने ऐड किए हैं ज़ीरो इंडेक्स के ऊपर डॉग, वन के ऊपर कैट, टू के ऊपर बर्ड, वैसे थ्री के ऊपर अगर आप लीजर्ड को ऐड करना चाहें और डायरेक्टली अगर आप लोग थ्री के बाद सिक्स लिखते हैं तो देखिए क्या होगा, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से मैं इसको कॉपी किया, यहाँ से कॉपी, ठीक है, और यहाँ पर कोड के अंदर आता हूँ और यहाँ पर मैं अब मैं रखूँगा टू इंडेक्स के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर मैं टू इंडेक्स के ऊपर रखता हूँ ये चीज़, तो यहाँ पर इस तरीके से कर दूँगा, लीजर्ड मैंने रख दिया, ठीक है। तो अभी देखना यहाँ पर पहले पे डॉग आएगा, दूसरे पे फोर आएगा, तीसरे पे लीजर्ड आएगा। लेकिन अगर मैं यहाँ पर डायरेक्ट टू के बाद यहाँ पर मैं फाइव इंडेक्स लिख दूँ और यहाँ पर मैं लिख लूँ रैंडम, ठीक है, रैंडम कुछ भी, तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आप लोग देखना, तो देखो यहाँ पर बोल रहे हैं सिक्स का एक array है, ठीक है। सबसे पहले इंडेक्स पर आ रहा है डॉग, दूसरे पे आ रहा है फोर एक नंबर, तीसरे पे आ रहा है लीजर्ड और एम्प्टी मल्टीप्लाई टू, यानी उन दो की जो जगह है वो इसने यहाँ पर छोड़ दी है, ठीक है। उन दो की जो जगह है वो यहाँ पर छोड़ दी है, उसके बाद इसने फिफ्थ इंडेक्स के ऊपर रैंडम को रख दिया, ठीक है। तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। बीच में कोई वैल्यू जो है अगर आप ज़ाया करवाना चाहते हैं, इस तरह की सिचुएशंस हो जाती हैं कभी-कभी, बीच में कुछ वैल्यूज होती हैं जो हमें नहीं चाहिए होती, तो आप इस तरीके से काम कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखो सिक्स लेंथ आ रही है, यानी array की जो लेंथ है वो टोटल सिक्स है, सिक्स array हैं, यानी फाइव इंडेक्स है। तो यहाँ पर ये सारी की सारी चीज़ें यहाँ पर इस तरीके से आ रही हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास array के कुछ मेथड्स आते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं जैसे इन्होंने ये ऐड किया हुआ है, उसके बाद यहाँ पर हमें अगर कोई भी वैल्यू ऐड करनी हो, यानी जैसे अभी हम इस तरीके से ऐड कर रहे हैं, मैं नहीं चाहता कि इस तरीके से ऐड हो, हमें javascript array का एक मेथड प्रोवाइड करता है जिसका नाम होता है पुश, ठीक है। यानी हम लोग array में वैल्यू को पुश करना चाहते हैं तो हम लोग इजीली कर सकते हैं। मैं सिंपल क्या करूँगा, जो भी मेरा वेरिएबल का नाम है, यानी जो भी मेरा array है उसका जो भी नाम है, यहाँ पर सिंपल मैं उसका नाम लिखूंगा। आगे एक मेथड आता है डॉट पुश, ठीक है। जैसे ही मैं डॉट पुश नाम का मेथड लगाऊंगा तो यहाँ पर मुझे एक राउंड ब्रैकेट लगाने पड़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से करूँगा। अब मुझे इसके अंदर जो भी वैल्यू देनी है वो मैं पास कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं फाइव लिखता हूँ, और देखता हूँ क्या मेरे पास अब वैल्यू आ रही है। तो देखो यहाँ पर फाइव आ रहा है, ठीक है। क्या इसके अंदर मैं इस तरीके से कर सकता हूँ? क्या मुझे अगर दो वैल्यूज़ ऐड करनी हो, मैं फॉर एग्जांपल लिखता हूँ कैट, तो क्या मैं इस तरीके से कर सकता हूँ? तो हाँ यार मैं कर सकता हूँ। यहाँ पर आप लोग देखो मुझे दो का array मिल गया। आप जितनी मर्जी वैल्यूज़ पुश करना चाहो यहाँ पर कर सकते हो। अब मैं चाहता हूँ कि मैं इसके अंदर एक ऑब्जेक्ट पुश करूँ। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं चाहता हूँ कि array के अंदर एक ऑब्जेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं एक ऑब्जेक्ट लूँगा जिसके अंदर नेम होगा for example programming with Hassan, ठीक है। तो मैं बेसिकली चैनल का नेम लिख रहा हूँ और यहाँ पर मैं यहाँ पर वीडियो लाइक टारगेट भी लिख देता हूँ, ठीक है। आप लोगों ने कर देना है ट्वेंटी, ठीक है। तो नेम जो है Programming With Hassan और वीडियो लाइक टारगेट ट्वेंटी। तो यहाँ पर अब क्या होगा कि इस array के अंदर ये ऑब्जेक्ट पुश हो जाएगा। आप लोग को दिखाता हूँ, यहाँ पर आप लोग देखना array के अंदर एक ऑब्जेक्ट आ रहा है जिसके अंदर नेम आ रहा है programming with Hasan, video like target twenty. अच्छा, आप इस तरीके से जो है वो ऑब्जेक्ट को पुश कर सकते हैं जितने चाहें तो। और उसके बाद इस array को लूप करके फॉर ईच मेथड से या मैप मेथड से इसको डेटा को रेंडर भी कर सकते हैं अपने ब्राउज़र के ऊपर यहाँ पर। तो वो काम भी हम लोग आगे देखेंगे, एपीआईज वगैरह बनाएंगे। तो बेसिकली एक एपीआई होती है, हम लोग एपीआई को भी समझेंगे आगे डिटेल में। तो यहाँ पर आप लोग देखो ये एक तरह से एक एपीआई बन चुकी है, ठीक है। तो हमने array के अंदर वैल्यू को ऐड करके देखा किस तरीके से, इंडेक्स के थ्रू, और हमने ऐड करके देखा पुश मेथड के थ्रू। अब हम लोग क्या करते हैं, मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर फॉर एग्जांपल मैं इस ऑब्जेक्ट को अब हटा देता हूँ। मैं यहाँ पर ले लेता हूँ फॉर एग्जांपल यहाँ पर कैट और यहाँ पर लिख लेता हूँ डॉग। अब मेरे पास मेथड आता है array का जो कि है पॉप, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ये जो वैल्यूज़ हैं मैं इस array के अंदर डाल देता हूँ, ठीक है। ये मेरा एक array है, मैं इसके अंदर वैल्यूज़ को डाल देता हूँ। अब मैं क्या करता हूँ, मेरे पास एक array का मेथड आता है जो कि है पॉप। पॉप क्या करता है, पॉप जो है किसी भी array के एलिमेंट को रिमूव कर देता है। कौन सा एलिमेंट को रिमूव कर देता है, आप लोग देखना, यहाँ पर मैं लिखता हूँ पॉप और यहाँ पर इस तरीके से अगर मैं डालूँ तो आप लोग देखना यहाँ पर आ गया कैट। अब डॉग जो है वो यहाँ से रिमूव हो गया, यानी पॉप का काम इतना ही है कि आपके array में चेक करेगा सारी की सारी वैल्यूज़ को, जो वैल्यूज सबसे लास्ट में मिलेगी उसको ये डिलीट कर देगा। अगर मैं फॉर एग्जांपल यहाँ पर लिखूँ फोर, यहाँ पर लिखूँ सेवन और यहाँ पर लिखूँ एट, तो अब मुझे बताओ मुझे कंसोल के अंदर क्या मिलने वाला है। मुझे मिलेगा कैट, डॉग, फोर और सेवन, ठीक है। तो आप लोग देखना यहाँ पर कैट, डॉग, फोर और सेवन मुझे यहाँ पर मिल गया। तो मैं इस तरीके से जो है वो array के साथ जो है वो काफ़ी सारे काम कर सकता हूँ। मैं ए पी आईज बना सकता हूँ, मैं array के अंदर ऑब्जेक्ट्स को डाल सकता हूँ, मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स डाल सकता हूँ, स्ट्रिंग डाल सकता हूँ, नंबर डाल सकता हूँ, बुलियन डाल सकता हूँ। बुलियन हमने डाल के नहीं देखा, मैं बुलियन भी डाल के दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसको इस तरीके से रहने देता हूँ। यहाँ पर एक array बना लेता हूँ और जो कि है अभी एम्प्टी, मैं लिखता हूँ ए आर आर डॉट पुश, ठीक है, और यहाँ पर मैं पुश कर देता हूँ फॉल्स और यहाँ पर ट्रू, ठीक है। तो मैंने दोनों बुलियंस जो हैं वो यहाँ पर पास कर दिया। अगर मैं कंसोल लॉग array करूँ तो यहाँ पर आप लोग देखना फर्स्ट इंडेक्स पे आएगा फॉल्स और सेकंड इंडेक्स पे आ रहा है ट्रू। तो यहाँ पर ये कुछ मेथड्स थे array के जो हमने इस वीडियो के अंदर कवर किए। आगे हमारे पास और भी बहुत सारे मेथड्स आते हैं। चैप्टर नंबर 17 के अंदर आएगा रिमूविंग, इंसर्टिंग एंड एक्सट्रैक्टिंग, ठीक है। अभी तो हमने इंसर्ट करने देखा है, रिमूव करना देखा है। अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कि हम लोग array के अंदर वैल्यू को एक्सट्रैक्ट कैसे कर सकते हैं, यानी array के अंदर से वैल्यू को निकाल कैसे सकते हैं। तो ये काम हम लोग अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे। तो आज इस वीडियो के लिए इतना ही गाइस। अगर वीडियो हेल्पफुल था तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। 20 लाइक का टारगेट है, मैंने आपको बता दिया। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। प्लेलिस्ट को अभी तक एक्सेस नहीं किया, यहाँ क्लिक करके बुक मार्क कर लें और डन पे क्लिक करके सेव कर लें, तो यहाँ पर प्लेलिस्ट आपके सामने आ जाएगी। तो आज इस वीडियो के लिए इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next video. Take care.